जय हिंद दोस्तों, आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्पेसिफिकेशंस देखते वक्त ये अक्सर देखा होगा कि ईवी की लिथियम आयन बैटरी को 0 से 80 परसेंट तक सिर्फ एक घंटे में ही चार्जर चार्ज कर देता है, लेकिन 100 परसेंट तक ले जाने में ये ढाई से तीन घंटे तक का समय ले लेता है। ऐसा क्यों होता है? इस Battery series episode 5 में मैं आपको लिथियम Li-ion battery के चार्जिंग सीक्रेट्स बताऊंगा। साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि स्मार्ट ईवी चार्जर्स कैसे काम करते हैं जो आपको लंबी बैटरी लाइफ देने के लिए प्रोग्राम्ड हैं। बस आपको वीडियो पूरी देखनी है। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप Electric Motorcycle India को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दें ताकि मैं आपके लिए समय से ऐसा कंटेंट लाता रहूं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या खास होता है इस lithium ion battery charging process में। लिथियम Li-ion battery की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी होती है, लेकिन बैटरी की लॉन्ग लाइफ तक चलने के लिए बैटरी को सही एल्गोरिथम से चार्ज करना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे बैटरी की लाइफ और परफॉर्मेंस दोनों बनी रहें। इसीलिए स्मार्ट चार्जिंग एल्गोरिथम के साथ साथ हर लिथियम Li-ion battery में आपको बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम भी लगाकर दिया जाता है। स्मार्ट चार्जर और बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम मिलकर बैटरी पैक के अंदर लगे सेल्स का ख्याल रखते हैं और बैटरी पैक को ओवरचार्ज, अंडर डिस्चार्ज और शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन के साथ साथ टेम्परेचर राइज से भी बचाते हैं। चलिए अब मैं आपको सबसे बड़े क्वेश्चन का जवाब देता हूं। इसके लिए याद रहे, मैंने lithium cobalt oxide lithium ion battery chemistry को ही रेफरेंस बनाया है। साथ ही याद रहे, अभी मैं चार्जिंग और डिस्चार्जिंग प्रोसेस के बारे में भी नहीं बताऊंगा। अगर आपको ये प्रोसेस जानना है तो कृपया मेरा पुराना वीडियो देख लें, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लिथियम Li-ion battery की चार्जिंग 0 से 80% तक एक घंटे में ही हो जाती है, लेकिन full charging में इसे ढाई से तीन घंटे तक लग जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? चलिए अब इस ग्राफ को देखते हैं। ऐसा स्मार्ट चार्जर के चार्जिंग एल्गोरिथम की वजह से होता है। Lithium ion battery charger full charge करने के लिए लीनियर चार्जिंग का प्रयोग नहीं करता, इसमें दो से ज़्यादा चार्जिंग स्टेजेस का भी प्रयोग किया जा सकता है। और ये लिथियम Li-ion battery की केमिस्ट्री पे भी डिपेंड करता है, इसलिए आपको मैन्युफैक्चरर की डेटा शीट देखनी पड़ेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एक लिथियम आयन सेल की वोल्टेज लगभग 3.7 वोल्ट से 4.2 वोल्ट तक हो सकती है और इन लिथियम आयन सेल्स का फुल चार्ज टॉलरेंस भी बहुत टाइट होता है, टिपिकली प्लस और माइनस फिफ्टी मिली वोल्ट। यदि सेल को आपने 50 मिली वोल्ट भी ओवर चार्ज किया है तो आपके सेल में इंटरनल स्ट्रेस पैदा होने लगेगा और सेल का टेम्परेचर भी बढ़ने लगेगा, जो सेल की पैकिंग को फुला सकता है और ख़राब भी कर सकता है, यहाँ तक कि एक्सप्लोजन भी हो सकता है। इसलिए चार्जर को बड़ी ध्यान से काम करना पड़ता है और इसके लिए इंजीनियर्स ने बहुत ही अच्छी चार्जिंग एल्गोरिथम्स डिज़ाइन की हैं। इसकी चार्जिंग एल्गोरिथम्स कम से कम दो पार्ट में होती है। पहला चार्जिंग स्टेज होता है कांस्टेंट करंट से लिथियम आयन बैटरी को इनिशियली चार्ज करने का। ये charging current maximum 0.8 times discharging current के हो सकता है, यानी अगर बैटरी 1000 मिली एम्पियर आवर की है तो उसको मैक्सिमम पहली स्टेज में चार्ज करने के लिए आपको 800 मिली एम्पियर का ही करंट ज़रूरत पड़ेगा ज़्यादा से ज़्यादा। जिस मैन्युफैक्चरर का सेल आप यूज़ कर रहे हैं उसको ये लिख के देना पड़ता है कि आप कितने मैक्सिमम करंट से इसको चार्ज कर सकते हैं। ये स्टेज लगभग लीनियर चार्जिंग को सपोर्ट करती है।
टाइम के साथ साथ आपको वोल्टेज में भी इंक्रीमेंट मिलेगा आपके लिथियम आयन सेल का। इसलिए ये smart charger almost linear charging करते करते सेल वोल्टेज को 4.1 वोल्ट से थोड़ा कम तक पहुंचा देता है। ये टाइम लगभग एक घंटे के आसपास होता है। फर्स्ट स्टेज में ही सेल लगभग 80 से 85 परसेंट तक चार्ज हो जाता है जब वो पहली स्टेज कंप्लीट कर चुका होता है। इसके बाद स्मार्ट इंटेलिजेंट चार्जर दूसरी स्टेज को शुरू करता है, जिसको सैचुरेशन स्टेज कहते हैं, जिसमें वो सिर्फ एक कांस्टेंट वोल्टेज सेल के टर्मिनल पे अप्लाई कर देता है। इस स्टेज में चार्जिंग करंट लगातार गिरता रहता है, क्योंकि चार्जिंग अब बढ़ रही होती है फुल चार्ज की तरफ, इसलिए ज़्यादा चार्ज एक्यूमुलेट नहीं किया जाता। लगभग दो घंटे बाद इसका चार्जिंग करंट बहुत ज़्यादा कम होने लगता है। उस समय smart charger float voltage apply करता रहता है और जैसे ही charging current one tenth of the maximum charging current के आसपास पहुंचता है, बैटरी फुल चार्ज पॉइंट आ चुका होता है। चार्जर तुरंत चार्जिंग बंद कर देता है। ये टाइम आते आते लगभग ढाई से तीन घंटे तक लग सकते हैं। उम्मीद है आपको ये कॉम्प्लेक्स charging process मैं आसानी से समझा पाया हूँ। उम्मीद है अब आप लोग अपना ईवी और स्मार्टफोन चार्जर दोनों का ख्याल रखेंगे। अब इस फर्स्ट स्टेज के charging cut off cell voltage का चार्ट देखिए। जब सेल वोल्टेज 3.8 वोल्ट था तो ये पैंसठ परसेंट तक चार्ज था, लेकिन जब 4.1 वोल्ट तक पहुंचा तो ये 80 परसेंट तक चार्ज हो गया। यानी कि फर्स्ट स्टेज में आपको maximum manufacturer advice charging current से ही चार्जिंग करनी पड़ती है। इसीलिए आपको बता दूं कि लिथियम Li-ion battery को चार्ज करते वक्त कोई भी चार्जर का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जो चार्जर उस बैटरी के साथ आया है आपको उसी का प्रयोग करना चाहिए, वरना आपकी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकती है बैटरी की साइकिल पे। ये बात तो हुई चार्जिंग साइकिल की। चलिए अब छोटी सी बात डिस्चार्जिंग साइकिल के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। इस ग्राफ को देखिए, ये एक टिपिकल लिथियम आयन सेल का डिस्चार्ज कर्व है। मैक्सिमम चार्जिंग पॉइंट पे सेल वोल्टेज लगभग 4.2 वोल्ट के आसपास होता है, लेकिन 3 वोल्ट पे डिस्चार्ज आते आते बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम इसको तुरंत फर्दर डिस्चार्ज से रोक देता है। नहीं तो 3 वोल्ट से नीचे जाने पे आपके लिथियम आयन सेल खराब हो जाएगा और उसको वापस चार्ज करना पॉसिबल नहीं होता है। बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम चार्ज और डिस्चार्ज साइकिल में स्मार्ट चार्जर के साथ मिलकर बैटरी को ओवरचार्ज, अंडर डिस्चार्ज और टेम्परेचर स्विंग से बचाते हैं। यानी ये दोनों की दोस्ती बहुत पक्की है, इनके बिना बैटरी का प्रोटेक्शन होना मुश्किल है। और अगर आप 0 डिग्री से नीचे और 45 डिग्री से ऊपर चार्ज करने की कोशिश करते हैं तो आपको बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम ऐसा नहीं करने देगा, क्योंकि 0 डिग्री के आसपास आयनिक मूवमेंट कम हो जाता है, साथ ही internal resistance of the cell बढ़ जाता है, लेकिन 45% पे आपका थर्मल रनवे का खतरा बन जाता है। लेकिन ये पॉइंट उन्हीं ईवीज़ के लिए वैलिड है जिसमें बैटरी कूलिंग और हीटिंग सिस्टम नहीं लगा है, खासकर इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के लिए। टेस्ला अपनी कार में हीटिंग सिस्टम लगा के देता है। दोस्तों अब मैं वीडियो को समाप्त कर रहा हूं। उम्मीद है आपको कुछ यूनिक जानकारी मिली होगी। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो कृपया Electric Motorcycle India को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। जय हिंद दोस्तों।